Hey guys, Great Pirate here और कैसे हो आप सभी लोग। और आज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं अपनी Minecraft One Block सीरीज़। और ये बी दिख गई है मेरे को, ये आई कहाँ से, कहाँ गई, मर भी गई? लीड निकाल लेते हैं, अगर मिलेगी तो बांध देंगे। दिख नहीं रही। हाँ ये रही, दो हैं, आई कहाँ से? बी स्पॉन होती हैं, उनके लिए तो बी हाइव होना चाहिए ना। अब दिख भी नहीं रही, कहाँ गई? डी स्पॉन भी हो गई क्या? ओह ये देखो बी हाइव यहाँ पे है, ये रहा, ये ट्री के साथ आ गया है। ऐसा भी होता है, मेरे को नहीं पता था। बट वो गई कहाँ बीज? डिस्पॉन हो गई क्या? वैसे मेरे को कुछ ज़्यादा बुरा नहीं लगेगा अगर चली गई, because मैं अभी वैसे भी रख नहीं सकता बीज को कहीं भी। बट गई कहाँ? ओह वो रही है। अच्छा अपने बीहाइव में चली गई होंगी रात में। मैं अभी क्या लुल्लू अनलीश कर देते हैं। अच्छा अरे हिट हो गया, सॉरी गलती से हो गया हिट, that was unintentional. मेरे को अभी भी अच्छा पॉइजन दे दिया। फाइनली अनलीश हो गई है। मर गई भाई, मैंने छुआ भी नहीं, कैसे मर गई? Sad life. And वो पहली वाली भी कहाँ गई? हाँ दोनों चली गई क्या? <laughs> कोई बात नहीं, मेरे पे बी हाइव अभी भी है।
दिल से लगता है भाई, आप समझ ही सकते होंगे।
सो, आज के हम लोग टास्क के बारे में बात करते हैं। सो, ये मैंने बिल्कुल बढ़िया से बना दिया था अपना विलेजर्स के लिए ये पूरा अंडरग्राउंड घर, क्या बोलूँ मैं इसे, विलेजर्स हॉल। एंड आज हम लोग का मेन टारगेट है सिल्क टच पाना, एंड हो सके तो मेंडिंग भी, इसीलिए मैंने लाइब्रेरियंस बना रखे हैं दो। एंड इनमें से एक और लाइब्रेरियन अभी तक मेंडिंग नहीं दे रहे हैं। एंड मैंने इस वाले स्टोन मैसन को बिल्कुल मैक्स कर दिया था because मेरे पे ज़्यादा ही पत्थर हो रहे थे। सो, मैंने यहाँ पे थोड़े बहुत बेड लगा दिए। ओहो you guys are <clears throat> doing something. बच्चा गिरा, बच्चा गिरा, गिरा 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 गिरा, जल्दी जल्दी, गिर गया गिर गया। हम लोग का न्यू, I mean हम लोग का नहीं, इनका न्यू साथी आ गया है। ओके सो यहाँ पे और बेड लगा देते। मैं ज़्यादा बेड लगाना तो नहीं चाहता because बहुत भरा भरा लगेगा ये। एंड मैंने ये भी सोचा है कि जो एक और मैं हॉल बनाने वाला हूँ जो कि इस हॉल से कनेक्ट होगा, उस साइड मैं एक लाइब्रेरी टाइप का रूम बनाऊंगा जहाँ पे मैं सारे लाइब्रेरियंस शिफ्ट कर दूंगा और अपना इंचेंटमेंट टेबल का सेटअप भी वहीं करने वाला हूँ, और वो भी हम लोग आज ही करने वाले हैं। सो बहुत मज़ा आने वाली है। सो मैं स्टार्ट करता हूँ चीज़ें कलेक्ट करना। सबसे पहले हम लोग को बुक शेल्फ चाहिए and easiest way book shelf पाने का लाइब्रेरियन से, एंड उसके लिए अपने को एमरल्ड चाहिए। सो उसके लिए हम लोग को और विलेजर्स चाहिए।
Five minutes later.
सो, मैंने अभी नोटिस किया कि हम लोग का एक लाइब्रेरियन इन्फिनिटी दे रहा है सो मेरे को इन्फिनिटी चाहिए। एंड उसीलिए मैं यहाँ पे एक बुक और एमरल्ड्स लेके आ गया हूँ और ये हम लोग इन्फिनिटी परचेज़ करने वाले हैं। एंड अब मैं इसको अपनी बो पे लगा दूँगा। अब हम लोग की बो इनफाइनाइट एरोज फेंकेगी, बस एक एरो अपने साथ रखना है। एंड ये बहुत बड़ा एडवांटेज है अपने लिए। और ये बो पे इन्फिनिटी, वैसे नाम तो वही है, सही है, एम बॉट डन। एंड इस बो पे मेंडिंग नहीं है, सो मेंडिंग के लिए हम लोग विलेजर्स ढूंढेंगे। एंड मेन टारगेट है मुझे मेंडिंग पाना, इसलिए क्योंकि मेरे को अपनी डायमंड पिकैक्स पे लगाना है। हम लोग पे सिर्फ और सिर्फ चार डायमंड्स है आई थिंक, एंड उसमें एक ही पिकैक्स बनने वाली है। So yes I need mending.
<laughs> Yeah, boy.
Yes तुम लोग सही देख रहे हो, इन लोगों ने मोटा आयरन सांड भी खड़ा कर दिया है बना के। सो अब मैं यहाँ पे लेक्टन तोड़ूंगा बार बार, जिससे हम लोग को मेंडिंग मिल जाए कभी। वैसे बहुत रेयर होता है मेंडिंग पाना, सो देखते हैं कब मिलेगी अपने को। अरे अरे इस वाले पे पहले देखते हैं, नया है। हाँ मेंडिंग, भाई उसने तो कहा था चौबीस पच्चीस बार तोड़ना पड़ेगा तब जाके मेंडिंग मिलेगी, ये तो पहली बार में मिल गई। ओपी भाई, लक गॉड है।
आए हाय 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 आए हाय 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 चश्मा।
सो हम लोग इस लाइब्रेरियन से बुक शेल्फ परचेस कर लेते हैं। वैसे टोटल फिफ्टीन बुक शेल्फ चाहिए होते हैं जहाँ तक मैक्स लाइक इंचैनमेंट्स अचीव करने के लिए उसमें इंचैनमेंट टेबल में, I don't know, but उस वीडियो में उसने फिफ्टीन ही बताया था। So yes we are gonna get fifteen book shelves. <laughs>
Many months later.
So मेरे को रियलाइज़ हुआ कि हम लोग को लेवल थर्टी तो मिनिमम होना ही पड़ेगा मैक्स इंचैनमेंट पाने के लिए, लाइक सिल्क टच चाहिए हम लोग को। सो उसके लिए आई थिंक लेवल थर्टी ज़रूरत होगा। एंड अभी मेरे पास लेवल नाइन है। एंड शिट, मेरे को कौन सी बो मिली है? इन्फिनिटी वन। मैंने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले इन्फिनिटी ही ख़रीदी थी। भाई क्या लक है, कभी इतना अच्छा होता इतना टट्टी। एंड इसको मैं क्या बताऊँ, पड़ी रहेगी। सो गाइस हम लोग की लेवल फिफ्टीन हो चुकी है एंड हम लोग को बस एक और बार लेवल फिफ्टीन तक जाना है, मतलब फिफ्टीन और प्लस करनी है एंड हम लोग की लेवल थर्टी हो जाएगी।
Approximately 10 hours later.
Finally हो गई लेवल थर्टी, लेट्स गो।
हाँ बहुत टाइम लग गया, मैं बहुत थक गया भाई करते करते। लाइक स्टार्टिंग में तो इतनी जल्दी जल्दी हो रही थी, आगे बढ़ते बढ़ते वो कौन सी होती है, नाम भी नहीं आता रहा, वो मछली पे आधा आधा ही सिर्फ मिल रहा था, कॉड शायद। भाई बहुत थक गया मैं, अब तो मन भी नहीं कर रहा खेलने का। सो मैं थोड़ी देर ब्रेक लेता हूँ और मैं थोड़ी देर बाद मिलता हूँ। ये देखो इतनी सारी लूट मिल गई मेरे को।
Six and a half hours later.
ये ऊपर कैसे चढ़े भाई? ऊपर ही मैंने फार्म बनाया था और ये लोग ऊपर नहीं चढ़ रहे थे, इसीलिए मैंने नीचे फार्म शिफ्ट किया एंड ऊपर मैंने शुगर केन लगा दिए। अजीब ही है भाई। ओके तो मैं यहाँ पे पंपकिन ट्रेड कर रहा हूँ और मैंने बीटरूट्स बहुत सारे उगा दिए हैं because like beetroot मेरे को ज़रूरी था एंड ये फार्मर बीट रूट ही ले रहा है, वीट नहीं, सो इसीलिए। एंड जब मैं फिशिंग कर रहा था तो उस टाइम मैंने बहुत सारे बीट रूट्स उगाए। लाइक मैंने सब हटा के देखो यहाँ पे सिर्फ बीट रूट ही बीट रूट उगा रखा था। सो यस मेरे पास almost three stacks I think हैं बीट रूट अभी। सो मैं अपने सारे बीट रूट्स ले आया हूँ because मेरे को बीट रूट्स को ट्रेड करना है जेम्स के लिए, एमरल्ड के लिए सॉरी। अरे हाँ ये लोग सोने चले गए तो ये ऊपर क्यों रह गया? ये अटक क्यों गया? अरे एक तो इन लोग को बेड नहीं दिखता तो लोग जाते नहीं हैं। ओके सो हम लोग पे सिक्सटीन एमरल्ड्स आ चुके हैं एंड अभी भी मेरे पे बहुत सारा बीट रूट पड़ा है। हम्म, इसकी लेवल अप हो गई। नाइस। मैं सोच रहा हूँ एक और यहाँ पे लगा देता हूँ आके फार्मर के लिए, जिससे एक और फार्मर बन जाए, क्या कहते हैं कंपोस्टर, एंड उसके डिफरेंट ट्रेड्स होंगे, सो मेरे को और जल्दी एमरल्ड मिल जाएगा। एंड ये अरे वाटरमेलन भी है मेरे पे, तो हाँ मैं ओके वाटरमेलन भी बना के ले आता हूँ। सो जितने वाटरमेलन थे मैंने सब दे दिए एंड फोर एमरल्ड मिल गए अपने को। एंड अपने पे नाइनटीन एमरल्ड्स पहले से हैं, सो ये टोटल होगा ट्वेंटी थ्री। अब हम लोग थोड़े से और बुक शेल्फ्स खरीद सकते हैं। भाई मैं उतनी से चोमों की तरह घूम रहा था एंड मेरे को अभी मैंने देखा I mean कि स्टिक से ट्रेड कर सकते हैं। पहले यहाँ पे मैं सो जाऊँगा। लिटरली ये फ्लेचर है शायद, ये स्टिक से ट्रेड कर रहा हूँ, सबसे ईजीएस्ट वे ये एमरल्ड्स पाने का। लाइक मैं इतनी मेहनत कर रहा था, इधर उधर चीज़ें कलेक्ट कर रहा था, बीटरूट निकाला था। अगर मैंने पाँच छः फ्लेचर बना दिए होते तो अभी तक मेरे पास इतने एमरल्ड हो गए थे कि मैंने सारी बुक शेल्फ्स खरीद ली होती। मैं चोमू हूँ भाई।
कोई सेंस है इस बात की? हमें बहुत लग रही थी उस टाइम।
ओके सो अपने मैक्स पे पहुंच गया स्टिक्स लेने के। एंड देखो मेरे पे थर्टी नाइन एमरल्ड्स हो चुके हैं करते करते, तुम समझ रहे हो कितना ईजी वे था ये। एंड ये मैंने तोड़ा, बट नहीं ये नहीं चेंज होगा, बट कोई और बनेगा क्या? क्यों ही बनेगा। <laughs> ओके सो हम लोग पे थर्टी नाइन एमरल्ड्स हैं एंड इसमें बहुत सारे बुक शेल्फ्स निकल आएंगे। सो, इतनी मेहनत के बाद फाइनली थर्टीन बुक शेल्फ्स आ चुके हैं। एंड अब मैं थोड़ी देर और स्टिक से ही ट्रेड करने वाला हूँ एंड हम लोग पे हो जाएंगे टोटल फिफ्टीन बुक शेल्फ्स। जय हो फ्लेचर देवता की भाई, मज़ा आ गई। हो सिक्सटीन एमरल्ड्स हो गए अपने पास। एक सेकंड, what, मैं एमरल्ड दिखा रहा हूँ तो ये लोग देखो चीज़ें दिखा रहे हैं, है ना? हाँ सही में। <laughs> ओके नेवर माइंड। ये देखो, ये देखो सब चीज़ें दिखा रहे हैं और जैसे अभी एमरल्ड हटाया लो, एंड जैसे लगा फिर से <laughs> ये भी कुछ होता है, मेरे को नहीं पता था, बट नेवर माइंड। हम लोग अपने बुक शेल्फ्स परचेस करते हैं एंड काम चालू करते हैं उस साइड वाले हॉल का। फाइनली दोनों बुक शेल्फ्स आ गए। मेरे पे सेवनटीन एमरल्ड्स थे एंड एटीन चाहिए थे, इसीलिए मेरे को थोड़ा और टाइम लग गया, बट हो गए फिफ्टीन बुक शेल्फ्स भाई साहब। अब चलो फटाफट से हम लोग मेन काम चालू करते हैं जिसके लिए पूरा एपिसोड <laughs> बना रहा हूँ।
A few moments later.
सो हम लोग का कंस्ट्रक्शन का काम चालू हो चुका है। यहाँ पे मैंने ये थोड़ी सी दीवार तोड़ी है जिससे उस साइड के लिए हम लोग का रास्ता बनाऊँ मैं। पहले मैंने सोचा था कि वो जो ट्री फार्म है उसके नीचे ही बना देंगे रूम, बट मैंने सोचा अब इस साइड खुले खुले में बनाएंगे because room के ऊपर मेरे को मॉब्स नहीं चाहिए। ब्लॉक्स ख़त्म हो गए। <laughs> चलो मैं निकालने जाता हूँ blocks and I don't think हम लोग पे ज़्यादा स्टोन ब्रिक है, सो मैं थोड़ी सी बनाने भी डाल दूँगा और हम लोग पे स्टोन है थोड़ा सा, सो उससे और बन भी जाएगी। ओके सो हम लोग का रास्ता बन चुका है, बेस बनाने के बारी।
75 years later.
Okay so मैंने थोड़ा सा तैयार कर लिया बेस एंड हम लोग के ब्लॉक्स ख़त्म हो चुके हैं। And now I don't think हम लोग पे ज़्यादा ब्लॉक्स हैं लाइक थोड़े स्मेल्ट होने डाले थे वो तो हो गए होंगे अब तक बट एक सेकेंड ब्लॉक तो हैं कबल स्टोन है लेकिन ना अरे मैं फालतू की टेंशन ले रहा हूँ बट वुड बहुत जा रही है। मेरे साथ कितना ही बुरा हो सकता है। मैं पॉज बटन को ऑन करना वापस भूल गया एंड ये देखो मैंने ये जो बेस बनाया है इसमें क्रीपर स्पाइडर स्केलेटन भी स्पॉन हो चुके हैं। वन शॉट सही में। लेकिन मेरे को बहुत बुरा लग रहा है अभी भी। मैंने लिटरली इतना मज़ा आ रही थी, मज़ा तो नहीं आ रही थी मतलब मैं रिस्क ले रहा हूँ I know like इतना मस्त लग रहा था जब बना रहा था मैं उस साइड जब नीचे था बनाते टाइम लाइक मैं अपनी मौत से खेल रहा था पानी वानी डाल के बट स्टिल हक दिया। नीचे क्रीपर अच्छा स्केलेटन तो I think मर गया है, बस क्रीपर ही बचा है तो नीचे जाते हैं, भागो भागो भागो। क्रीपर यहाँ पे नहीं है।
Wait a minute. Who are you?
Shit creeper अंदर चला गया। वो इधर तो नहीं आ सकता बट अब मेरे को टावर बनाना पड़ेगा उसे मारने के लिए और ना सीन हो जाएगा। ओके अरे विलेजर्स क्यों आ रहे हो? हाँ क्रीपर तुम आओ। शूट बूम एक और बस मिस। अरे विलेजर्स के ना लग जाए। इस बार गैस गया क्या नाइस सो गाइस मैंने अभी ये वॉन्डरिंग ट्रेडर को देखा था, ऊपर था ये एंड इस पे सैंड है। अब तुम लोग सोच रहे हो कि मेरे को सैंड क्यों चाहिए? तो मेरे पे बहुत कम सैंड थी एंड मेरे को ग्लासेस बनाने हैं और उसके लिए सैंड ज़रूरी है। एंड ये वॉन्डरिंग ट्रेडर अपनी जान से खेल रहा है। तो मैं फटाफट से एमरल्ड लेता हूँ, उससे ट्रेडिंग करता हूँ चल के। एंड ये अगर तुम लोग को पूछना है एमरल्ड्स कहाँ से है तो stick trading baby. Okay give me that sand. Okay एक स्टैक दिया है और नहीं क्या, ओ रेड सैंड भी है, नाइस। ओ लक मेरा देखा, जैसे उसने मेरे को दिया उसके बाद वो कूद गया। भाई साहब इसको भी नीचे गिरा दो। ओ भाई लक मेरा, मैंने जैसे ट्रेडिंग कंप्लीट करी वो नीचे कूद गया।
हम लोग के ग्लास ख़त्म हो गए एंड अभी और पड़े हैं फर्नेस में बनने को, बट स्टिल अभी भी कम पड़ने वाले। जो वॉन्डरिंग ट्रेडर सिक्सटी फोर देके गया उतने भी कम, हाँ कम ही पड़ेंगे। So I want one more wandering trader, I want one more wandering trader जो मेरे को सैंड दे पाए। वैसे तो बहुत सारे आते थे एंड आते हैं जो सैंड देते हैं, बट मैंने कभी ख़रीदी नहीं, ना ध्यान दिया, बट अब चाहिए तब आएंगे नहीं।
Five minutes later.
ओ सही में वॉन्डरिंग ट्रेडर है वो, मेरे को लगा कुछ और है। प्लीज़ सैंड देना प्लीज़, मेरे को और कुछ नहीं चाहिए सर, सैंड प्लीज़। ओ है सैंड है, एक स्टैक मिल जाएगा इससे, thank God. बच्चे एमरल्ड फटाफट लाओ, give me that sand. Okay एक स्टैक मिल गया, बट अभी भी हम लोग को थोड़ी सी और सैंड ज़रूरत पड़ने वाली है, लाइक वन और two stacks. So please Minecraft वालों एक और वॉन्डरिंग ट्रेडर भेजो जो दो स्टैक्स दे पाए सैंड के मेरे को। सो मैं बिल्कुल संभाल के अपनी इंचेंटमेंट टेबल और बुक शेल्फ्स ले आया हूँ एंड मैं सोच रहा हूँ कहाँ पे रखें। यहाँ पे सेंटर में थोड़ा सा रखेंगे तो सेक्सी लगेगा। बीच में टेबल लग जाएगी यहाँ पे, नाइस। एंड अब ऐसे ऐसे एंड यहाँ पे दो एंड अब सामने से एक यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे एंड ये टॉप पे हो गया। अपना इंचेंटमेंट टेबल का पूरा सेटअप सेटअप सही सही बन चुका है। <laughs> ओके शिट, ये फॉर्च्यून टू दे रहा है। वैसे शिट तो नहीं, बट मेरे को सिल्क टच चाहिए थी। एंड हाँ, अगर तुम लोग सोच रहे हो कि मैं बिल्कुल सामने क्यों नहीं बना रहा एंट्रेंस के या अपना इंचेंटमेंट का सेटअप, सो रीज़न है कि मैंने थोड़ी सी गलतियाँ कर दी बनाने में, जिससे वो दो ब्लॉक एंड में बच रहे हैं एक की जगह, एंड उसकी वजह से थोड़ा सा दिक्कत होती है। लाइक जैसा प्रॉपर मैं चाहता हूँ वैसा नहीं बन रहा है, मैं नहीं समझा पाऊँगा। सो यस, अपन यहाँ पे डायमंड के पिकैक्स बनाते हैं। महंगा माल बन रहा है, ये देखो हो गई। यस, एक डायमंड बचा वो रख देते हैं, इससे बस शवल बनेगी। स्टिक्स रख दी। अब ओके, ग्लास यहाँ पे कुक हो रहा है, तो चलते हैं अपन फटाफट से। सिल्क टच तो नहीं लगेगी इस पे, मेंडिंग ही लगा देते हैं। मेंडिंग गई कहाँ
A few moments later.
मेरी? मेंडिंग कहाँ गई भाई? मिली नहीं रही, मैंने यहीं कहीं तो रखी थी।
गजब हो जाएगा भाई अगर मेंडिंग खो गई, मतलब खो के खो कैसे गई, घर थोड़ी ना है भाई। मेंडिंग गायब हो गई मेरी, मेरे को रिकॉर्डिंग चेक करनी पड़ेगी भाई। सो, हम लोगों ने मेंडिंग कभी ख़रीदी ही नहीं थी। <laughs> तो मैं लैपिस ले जा रहा हूँ एंड देखते हैं कुछ इंचेंटमेंट हो पाती है कि नहीं। हो फॉर्च्यून को किसी पे लगा लेंगे, वरना वैसे मेरा बिल्कुल मन नहीं हो रहा मेरी थर्टी फाइव की लेवल पूरी वेस्ट कर देने का, बट करनी शायद पड़ जाए। यहाँ पे इससे मेंडिंग मैंने देखो कभी ख़रीदी ही नहीं थी, इसकी बार बढ़ा ही नहीं है अभी तक। कितने में? ट्वेंटी फोर एमरल्ड्स। चलो मैं स्टिक को ट्रेड करके ले ही लूँगा। भाई साहब मूड तो इस पर ख़राब हो गया था, मैं तो डर ही गया। मैंने कहा भाई मेंडिंग खरीदी थी कहीं कहाँ, इन्फिनिटी ली थी मैंने बस। ओके सो अभी यहाँ पे ग्लासेस बचे हैं वो मैं कर दूँगा। एंड इसमें फॉर्च्यून लग रहा है। एंड अगर I don't know how enchantment table works, अगर मैंने यहाँ पे लाइक लगा दिया ये फॉर्च्यून टू, तो क्या ये सेम पिकैक्स पे अगर नेक्स्ट टाइम इस इंचेंटमेंट टेबल पे सिल्क टच आती तो वो लगेगी कि नहीं, मेरे को नहीं पता। ओह सीन है भाई। तो मैं अभी कुछ नहीं लगाने वाला हूँ, मैं पहले इस पर रिसर्च करूँगा। So I think that's it for the video guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, स्टे हेल्दी।